नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक और मैं हूं आपके साथ राकेश सोनी। जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ रही हैं तो उनके विधायकों की भी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। हम बात कर रहे हैं दिल्ली कैंट के विधायक वीरेंद्र काद्यान की, जिस तरीके से उनके ऊपर एक मुकदमा जो है वो दर्ज हुआ है। जी हाँ, ये मुकदमे में कई महीने तो लगे लेकिन कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है जिसमें वो मुजरिम करार दिए गए हैं। जी हाँ, जान से मारना और जाति सूचक शब्द का इस्तेमाल किया गया है, उसको लेकर हमारे साथ अब नीरज हैं, उनसे बात करते हैं क्योंकि उनके द्वारा ही ये दिल्ली कैंट के जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं उनके ऊपर ये पूरा मुकदमा दर्ज कराया गया था। जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार क्या वजह थी और क्यों आखिर इनको जान से मारने की धमकी दी गई और साथ ही साथ इनको जाति सूचक शब्द क्यों कहने के लिए मजबूर हुए आम आदमी पार्टी के विधायक। बहरहाल कोर्ट ने इस पर पूरा फैसला सुना दिया है, इस पर जो है मुजरिम करार दिए गए हैं दिल्ली कैंट के आम आदमी पार्टी के विधायक। अब नीरज, किस तरीके से आपकी ये लड़ाई की जो शुरुआत हुई थी, किस वजह से हुई थी, क्या वजह थी और क्यों आम आदमी पार्टी के विधायक ने आपको इस तरीके से जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया और क्यों जान से मारने की धमकी दी थी?
सर ऐसा था, मैं पूर्व विधायक कमांडो सुरेंद्र सिंह जो अभी है, मैं उनका 2016 से 2019 तक मैं पीए रहा हूँ और वीरेंद्र काद्यान जी मुझे खूब अच्छी तरह से जानते हैं, मेरी जाति को लेके भी और मेरे नाम को लेके भी, नीरज निर्वाल को तो मुझे खूब अच्छी तरह से जानते हैं। और मेरे को जानते हुए भी मुझे आश्चर्य इस चीज़ का है कि मुझे जानते हुए भी मेरे खिलाफ ये एक उन्होंने षड्यंत्र रचा और एसडीएम के माध्यम से मुझे नोटिस दिला के और मुझे वहाँ पे बुलाया गया और तेईस आठ दो हज़ार बाईस का वाक़या था ये और मैं वहाँ पे गया हेयरिंग में। उसके बाद में हेयरिंग के बीच में दौरान में विधायक जी वहाँ पे पहुँच गए अपने गुंडों के साथ में और वहाँ पे जाके मुझे जान से मारने की धमकी और जाति सूचक शब्दों से और मतलब काफ़ी बातें हैं जो मैं आपके माइक पे बता नहीं सकता। तो मेरे को काफ़ी चीज़ों से प्रार्थना इन्होंने की और उस पर मैंने अपनी जो शिकायत है, कंप्लेंट है, वो पुलिस को दी, दिल्ली पुलिस को, और दिल्ली पुलिस ने उस पर तिलक मार्ग थाने में मामला दर्ज किया, एफआईआर दर्ज हुई पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस को। उसके बाद में मेरी ये कोर्ट में, राउज एवेन्यू कोर्ट में चल रहा था मामला और कोर्ट, कोर्ट राउज एवेन्यू कोर्ट ने बारह पाँच दो हज़ार बाईस को ये दोषी करार दे दिया है और आगे अब ये मामला चलेगा और बीस पाँच दो हज़ार बाईस इसमें नेक्स्ट डेट है और ये अब मामला चलेगा आगे।
अच्छा, जिस तरीके से नीरज, आम आदमी पार्टी लगातार सिद्धांतों की बात करती है और उनके विधायक भी आम आदमी पार्टी के हैं, वो भी अपने आप को कद्दावर बताते हैं, और जिस तरीके से पब्लिक पैलेस में, क्योंकि आप वहाँ डीएम ऑफिस गए हुए थे जामनगर, वहाँ पर पब्लिक पैलेस में आपके साथ गाली गलौज करी जाती है, जान से मारने की धमकी जाती है, उसके बाद अब आप अपने आप को कितना सेफ मान रहे हैं, क्योंकि आपने मुकदमा तो दर्ज करा दिया लेकिन अब कोर्ट ने भी आदेश जारी कर दिया, मुजरिम करार दिया, अब आपको अपनी जान को लेकर क्या खतरा है?
देखिए, मुझे बिल्कुल मेरी जान को लेके, परिवार को लेके मुझे खतरा है, मुझे आए दिन चिंता रहती है और मैं मानसिक तौर से भी बहुत मुझे ठेस पहुँच रही है और मैं घबराता रहता हूँ। डर काम तो अब मुझे करना ही है, पर मैं मेरा रोज़गार बंद कर दिया, साइबर कैफ़े मेरा बंद करवा दिया है और अपना अब मैं कोर्ट कचहरी या वैसे इधर उधर जाता हूँ वकील साहब के पास या एसडीएम कार्यालय में, तो मेरे को मतलब डर एक लगा रहता है कि रास्ते में कुछ मेरे साथ एक्सीडेंट ना घट जाए, विधायक जी मुझे जान से ना मरवा दें, क्योंकि उन्होंने जान से मारने की धमकी दी थी मुझे। और मेरे को अभी मैंने गुहार लगाई है दिल्ली पुलिस को, डीसीपी साहब को, तो मेरे को अभी सिक्योरिटी के लिए मैंने डाला हुआ है कि सिक्योरिटी प्रोवाइड कराई जाए और मैं अभी कोर्ट में भी एप्लीकेशन लगाऊँ अपने वकील के माध्यम से। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन आपने बिल्कुल बहुत बढ़िया किया। अ, अभी इकतीस तीन को, इकतीस तीन को मार्च को 2023 को मैं अपने काम के लिए जामनगर हाउस गया हुआ था और वहाँ पे मैं एसडीएम चाणक्यपुरी जी से अपना काम करा लिया था। एसडीएम दिल्ली कैंट का रह गया था, तो मैं वहाँ पे गया तो विधायक जी वहाँ पे पहले से ही बैठे हुए थे, जबकि एसडीएम कार्यालय में पहले से ही पहुँचा हुआ था। ठीक है, मैं साढ़े दस बजे से पहुंचा हुआ था, पर मैं अपना काम कराते कराते कर मुझे टाइम लग गया था, बारह साढ़े बारह का टाइम हो गया था। तो उसके दौरान मैं एसडीएम दिल्ली कैंट के पास आया, कमरे के पास आया, वहाँ मिलने के लिए मैंने बोला उनके रीडर साहब को, तो उन्होंने बताया कि अ, अभी आप बैठ जाओ और अभी एसडीएम साहब जब फ्री होंगे जब मिलेंगे। मैं वहाँ बैठ के एक घंटे तक वेट करता रहा। तो वहाँ से जब अंदर से विधायक जी निकल गया या एसडीएम के वहाँ से, तो इन्होंने फिर मेरे को वहाँ पे दोबारा जाति सूचक शब्दों से और गाली गलौज दे के और धमकी दे के ये वहाँ से निकल गए, जिसकी शिकायत मैंने थाने में तिलक मार्ग में की हुई है। मेरे गवाह को भी धमकाया गया, उस टाइम मेरा गवाह भी मेरे साथ था, तो उसको भी धमकाया गया और मेरे गवाह ने भी अप-, अपनी जो शिकायत है वो तिलक मार्ग थाने में दी हुई है और मैंने भी अपनी शिकायत डीसीपी नई दिल्ली और तिलक मार्ग थाना एसएचओ को और एसीपी बाराखंबा को मैंने दी हुई है, तो उसमें अभी इंक्वायरी चल रही है।
अच्छा, तिलक मार्ग थाने के अलावा आपने नीरज कहीं और भी बसंत विहार क्या सागरपुर थाने में भी कोई मुकदमा दर्ज कराया उनके खिलाफ?
हाँ, मैं बताता हूँ कि इनके जो, अ, विधायक जी के जो गुंडे हैं जिन्होंने मेरे पे हमला किया था, उनकी एफआईआर सागरपुर थाने से दर्ज है और उनका मामला जो है अभी चल रहा है, चार्जशीट कोर्ट में अभी पेश नहीं किया, अभी पेश कर रहे हैं। और दूसरा जो इनका जो पीए है हरीश वस्त, वीरेंद्र काद्यान जी का पीए जो हरीश वस्त है, उसके खिलाफ भी एफआईआर दर्ज हुई है दिल्ली कैंट थाने में और वो चार्जशीट फाइल हो चुकी है और पटियाला हाउस कोर्ट में 27 नंबर कोर्ट में वो मामला चल रहा है, विचाराधीन है।
अच्छा, वीरेंद्र काद्यान के बारे में जिस तरीके से आपने ये पूरा मुकदमा दर्ज कराया, क्या इसको लेकर क्या आप दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal से मिले? क्योंकि आम आदमी पार्टी लगातार सिद्धांतों की बात करती है और आप भी कहीं ना कहीं बैक फुट पे अगर देखा जाए, यानी कि जो आपका बैकग्राउंड है वो आम आदमी पार्टी से जुड़ा हुआ था, लेकिन उसके बाद आप अलग हो गए। और अब क्या इस लड़ाई को लेकर क्या आप दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal तक पहुंचे?
देखिए, मैंने इसमें एक दो विधायकों को मैंने कंप्लेंट की थी कि विधायक ने मेरे साथ ऐसा ऐसा किया, तो उन्होंने बोला कि भाई हम इसमें कुछ नहीं कर सकते और जो आपको करना है इसमें करिए। उसके बाद मैंने सीएम साहब के यहाँ टाइम लेने की कोशिश की थी, मैं उनके घर पे गया था तो उन्होंने मिलने नहीं दिया कि सीएम साहब यहाँ नहीं है, वो बाहर गए हो, कहीं चुनाव वुनाव चल रहे थे तो उधर की तरफ गए हुए थे, तो कह रहे कि सीएम साहब दिल्ली में नहीं है, जब दिल्ली में होंगे तब आप आना। तो मतलब मेरे को वहाँ पर ना सीएम साहब से मिलने दिया, ना विधायकों ने कोई मदद की। और ये बात मैं आपको बताऊँ, जो आप बता रहे हो कि ये सिद्धांतों की बातें करते हैं, तो ये सिद्धांतों की कहाँ बातें करते हैं। एक इन्होंने हमारे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी की आ, फ़ोटो लगा दी है कार्यालय में, ठीक है, और एक मैं एक दलित जाति से हूँ, दलित समाज से हूँ, और मुझे इनके विधायक प्रताड़ना कर रहे हैं, मुझे जाति से ललकार, जाति सूचक शब्दों से ललकार रहे हैं, तो ये क्या सिद्धांत है इनके? यहाँ तो सिद्धांत इनके नहीं है ना। और दूसरा मैं आपको बताऊं, ये दिखाने वाले कुछ होते हैं, करने वाले कुछ होते हैं, ठीक है। मैं गाड़ी नहीं लूँगा, मैं घोड़ा नहीं लूँगा, मैं बंगला नहीं लूँगा। आज देख रहे हो शीश महल के नाम से आठ आठ लाख रुपए के एक पर्दे हैं, ठीक है, और 45 करोड़ जनता की गाड़ी कमाई का टैक्स जो उसमें मतलब लगाया गया है, तो आप देख रहे हो ये कहते कुछ थे करते कुछ है। और मतलब इनकी पार्टी जो है वो अपना आप ही इनके विधायक जो इन्होंने ये नवरत्न विधायक चुने 2020 में, उनसे इनकी पार्टी खराब होती जा रही है।
अच्छा, किस तरीके से इस लड़ाई को लेकर कैसे आगे चलेंगे, क्योंकि अब 20 तारीख की फिर से आपकी डेट है और लगातार आपको जान से मारने की धमकियां भी मिलती रहती हैं, आपके ऊपर आपको डर भी लगता है कि हमला होगा। क्या लगता है कि उससे पहले आम आदमी पार्टी इस पूरे मामले को लेकर कोई सबक ले पाएगी और कितना डर आपको इस विधायक से लग रहा है जो दिल्ली कैंट के विधायक हैं?
देखिए, ये पावरफुल है, एक तो विधायक है, दूसरा अपर है मेरे से, ठीक है। और मैं, मैंने जैसे पहले आपको बताया, मैं एक दलित समाज से हूँ और मैं एक बिल्कुल ही पुअर फैमिली से हूँ, गरीब फैमिली से हूँ, और मैं अपने परिवार में कमाने वाला मैं ही हूँ। मेरे 3 बच्चे हैं, बीबी है, मैं हूँ और मेरे एक 65 साल की मेरी माता जी है, और मैं अपना पालन पोषण कर रहा था। अब मुझे जो दिक्कतें परेशानी आ रही है, डर मुझे आए दिन रहता है अपनी जान को लेके और परिवार के खतरे को लेके, परिवार की जान को लेके। मेरी बेटी स्कूल भी जाती है, ठीक है, मेरे बच्चे घर में अकेले भी रहते हैं। तो इसी चीज़ के लिए मैंने एप्लीकेशन अभी डीसीपी साहब को लगाई है और सीपी साहब को भी दी है मैंने कंप्लेंट, और मैं कोर्ट में भी दूंगा। और दूसरा क्या है कि हाँ, ये बात ठीक है, ये कभी भी मेरे साथ में कुछ भी ये कर सकते हैं रास्ते में, पर मैं डरूंगा नहीं, झुकूंगा नहीं और सच्चाई की डगर पे मैं चलता रहूँगा। और इंसाफ की मैं कोर्ट से गुहार लगाता हूँ कि इंसाफ मुझे मिलेगा।
तो बिल्कुल देखिए, आपने सुना कि किस तरीके से दिल्ली कैंट के विधायक के ऊपर जो पूरा मामला है दर्ज कराने वालों ने खुद अपनी जुबानी बताया कि आखिरकार ये पूरी जड़ कहाँ से शुरू हुई, क्यों ये पूरा विवाद खड़ा हुआ और किस तरीके से आज जो है खुद कोर्ट ने जो दिल्ली के आम आदमी पार्टी के विधायक हैं उनको दोषी करार मान लिया है। अब देखना होगा कि 20 तारीख को जो फैसला आएगा उस फैसले में उनको कितने साल की सज़ा मिलेगी। दिल्ली से कैमरामैन धर्मेंद्र कुमार के साथ राकेश सोनी, दिल्ली तक।